हेलो एवरीवन, function series की इस video में मैं आपको आज स्कोप ऑफ वेरिएबल्स के बारे में बताऊंगा। देखिए यहाँ पर स्कोप का मतलब होता है कि हमारा कोई वेरिएबल है या कोई पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड है तो वो हमारे पूरे प्रोग्राम में उसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, ये स्कोप डिसाइड करता है। यानी हमारे वेरिएबल या किसी भी प्रोग्राम एलिमेंट की एक्सेसिबिलिटी प्रोग्राम के किस किस एरिया में है, इसी को हम बोलते हैं स्कोप। और Python में हमारे पास दो तरह के स्कोप होते हैं, ग्लोबल स्कोप और Local स्कोप। देखिए स्कोप मतलब ये हो सकता है कि हमारा कोई वेरिएबल ऐसा भी हो सकता है जो पूरे प्रोग्राम में हर जगह यूज़ किया जा सके, या कोई वेरिएबल हमारा ऐसा हो सकता है जिसको हम लोग पूरे प्रोग्राम में यूज़ ना करके किसी पर्टिकुलर function में ही यूज़ कर सके या किसी पर्टिकुलर एरिया में ही यूज़ कर सके। तो यही डिसाइड करता है कि वेरिएबल का स्कोप क्या है। तो हमारे पास पहला स्कोप है ग्लोबल स्कोप। जैसा कि नाम बता रहा है ग्लोबल, ग्लोबल मतलब जिसकी रीच हर जगह है, यानी कि कोई भी वेरिएबल जब ग्लोबल स्कोप में डिक्लेयर किया जाता है तो उसकी जो रीच है वो पूरे प्रोग्राम में रहती है। यानी हम ग्लोबल वाली चीज़ों को पूरे प्रोग्राम में जहाँ भी यूज़ करना चाहें, जिस जगह भी यूज़ करना चाहें, इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं कि मेन मॉड्यूल में डिक्लेयर होता है, यानी कि टॉप लेवल पे ग्लोबल वेरिएबल्स डिक्लेयर किए जाते हैं। ठीक है, अगर हम कोई भी वेरिएबल सारे function से बाहर लिख देते हैं तो वो भी क्या बन जाता है आपका global variable आपका बन जाता है। यानी कि अगर किसी function में नहीं बना वो वेरिएबल तो वो global variable ही आपका माना जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है local scope of variable, यानी कि ऐसा वेरिएबल जो किसी पर्टिकुलर एरिया में ही यूज़ किया जा सकता है। देखिए यहाँ पर बताया गया कि जब भी कोई वेरिएबल किसी function के डेफिनेशन में या function बॉडी में डिक्लेयर किया जाता है तो वो उस वेरिएबल को हम लोग Local स्कोप, उस वेरिएबल को हम लोग बोलते हैं। यानी उसका स्कोप उसी function तक है, उस function के अंदर ही उसको यूज़ कर सकते हैं, उस वेरिएबल को function से बाहर यूज़ नहीं कर सकते। और function जब हम डिफाइन करते हैं और जो फॉर्मल पैरामीटर्स होता है उसको भी हम लोग Local स्कोप में देखते हैं। ठीक है, आइए Local और ग्लोबल स्कोप को समझने के लिए हम लोग एक कोड लिखते हैं और उस कोड से आपको समझाते हैं कि कब वेरिएबल Local होगा और कब वेरिएबल ग्लोबल होगा, और Local को कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं और ग्लोबल को हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। इन सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पर प्रोग्राम के थ्रू हम आपको समझाते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पे क्या किया, हमने यहाँ पर एक function डिफाइन किया फन वन, और उसके अंदर हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लिया x, और x की वैल्यू हमने यहाँ पर सेट कर दी 200। ठीक है, और इसको हमने प्रिंट कर दिया। अब आप यहाँ ध्यान से देखिए तो जो x variable मैंने बनाया है वो function के अंदर बनाया है, तो यानी वो Local हो गया, यानी वो फन वन function के लिए ही डिक्लेयर किया गया है। इसको हम लोग फंक, जो function होगा उसके बाहर यूज़ नहीं कर सकते, it is local to fun one. और फिर हमने एक वेरिएबल y बनाया जो मेन इंडेंट पे बनाया, यानी कि ये global variable हो गया, ये किसी function में नहीं है, डायरेक्ट बना हुआ है, तो ये ग्लोबल हो गया। और ग्लोबल जो होगा वो हर जगह यूज़ किया जाएगा। एक और function डिक्लेयर करते हैं फन टू, और इसमें हम लोग प्रिंट करते हैं y को। देखिए y उस function में डिक्लेयर नहीं किया गया, लेकिन y जो है ग्लोबल में बना हुआ है, तो इसका मतलब है कि अगर हम फन टू में y को यूज़ करना चाहेंगे तो यूज़ कर सकते हैं, because वो y जो है वो ग्लोबल है। और फिर नीचे भी हमने प्रिंट किया y, फिर फन वन को कॉल किया और फन टू को हमने कॉल किया। ठीक, अब देख लीजिए यहाँ पर फन वन में हमने Local एक्स बनाया हुआ है, उसको वहाँ पर प्रिंट कराया है। फन टू में हमने कुछ भी नहीं बनाया, वाई को यूज़ किया जो कि आपका global variable है, तो वाई यहाँ भी यूज़ होगा प्रिंट वाई, और फन वन में जाएगा तो एक्स की वैल्यू प्रिंट करेगा, और जब फन टू में जाएगा तो वापस से वाई की वैल्यू क्या करेगा, वो प्रिंट करेगा। यानी आपका जो आउटपुट आना चाहिए वो आना चाहिए, पहले वाई प्रिंट करेगा हंड्रेड और फन वन में जाएगा वहाँ पर Local एक्स डिक्लेयर करेगा टू हंड्रेड, तो हंड्रेड के बाद टू हंड्रेड, और फिर फन टू में जाएगा तो वहाँ पर वाई को प्रिंट करेगा जो कि है हंड्रेड, यानी हंड्रेड, टू हंड्रेड और हंड्रेड, ये आउटपुट हमारा आना चाहिए। ठीक है, इसको रन करते हैं। आप देखिए हंड्रेड, टू हंड्रेड और हंड्रेड। अब ये तीसरा वाला जो हंड्रेड आ रहा है वो फन टू से आ रहा है, यानी कि फन टू में जा रहा है तो उसको वाई की वैल्यू वहाँ पर मिल रही है, क्योंकि वाई ग्लोबल है इसलिए उसकी एक्सेसिबिलिटी वहाँ तक है। ठीक है, अब थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं और हम लोग क्या करते हैं इसमें देखिए यहाँ पे तो आ ही रहा है वेरिएबल। ठीक है, हम यहाँ पर प्रिंट कराते हैं एक्स को। ठीक, देखिए एक्स को हम यहाँ पर एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि एक्स हमने कहाँ पर बना रखा है फन वन में, जो कि वहाँ पर क्या है वो Local है। और यहाँ पर हम लोग उसको एक्सेस करना चाहते हैं कि देखें एक्स की वैल्यू यहाँ पर यूज़ हो पा रही है नहीं हो पा रही है। और इसको जब रन करेंगे तो आप देखिएगा वहाँ पर एरर आएगी कि आपका जो एक्स है वो डिफाइंड नहीं है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ, name x is not defined. ठीक है, प्रोग्राम में एक्स दिख रहा है आपको, लेकिन वो जो एक्स बना हुआ है वो Local है, वो फन वन के अंदर ही यूज़ होगा, उसके बाहर यूज़ नहीं होगा क्योंकि उसका स्कोप Local है। तो उसके बाहर अगर हम एक्स को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो हम उसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो इससे आपको क्लियर हो गया कि जो ग्लोबल होगा वो कहीं भी यूज़ हो जाएगा, लेकिन जो Local होगा वो अपने ही ब्लॉक में क्या होगा, यूज़ किया जाएगा। ठीक है, वाई एक्सेस हो रहा है क्योंकि वाई आपका ग्लोबल है। और यहाँ पर हम प्रिंट करना चाहें वाई को, ठीक है, यानी फन वन में भी वाई को प्रिंट करना चाहे, नीचे वाले एक्स को हटा देते हैं क्योंकि वो तो एरर दिखा रहा है। तो आप देखेंगे फन वन में भी वाई एक्सेसिबल है क्योंकि वाई ग्लोबल है, तो ग्लोबल की रीच हर जगह है, वो हर जगह यूज़ होगा। लेकिन जो Local variable होगा वो केवल अपने ही ब्लॉक में क्या होगा, यूज़ किया जाएगा। ठीक है, अब फन टू में भी अगर हम एक्स को प्रिंट करना चाहेंगे तो नहीं होगा। देख करके देखते हैं। आप देखिए यहाँ पर भी x is not defined, यानी कि जो फन वन में बना हुआ वो Local है, वो अपने में ही यूज़ होगा, वो किसी और फंक्शन में, किसी फंक्शन से बाहर कहीं भी वो एक्सेसिबल नहीं होगा। This is how local scope of variable and global scope of variable works. I hope कि यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा। एक और चीज़ बता देते हैं यहाँ पर, देखिए फंक्शन में हमने एक फॉर्मल पैरामीटर ले लिया नम, तो हमें बताया था कि फॉर्मल आर्गुमेंट्स जो भी पास करते हैं वो भी आपका क्या होता है, वो Local स्कोप में रहता है। ठीक है, हमने यहाँ पर एक वेरिएबल लिया ए, और फन वन फंक्शन में एक पैरामीटर हमने दे रखा तो यहाँ से ए को पास किया, यानी कि ए की वैल्यू 500 नम में जाएगा और प्रिंट करेंगे नम, तो वहाँ पर जाके नम क्या हो जाएगा, प्रिंट हो जाएगा। प्रिंट एक्स वाली लाइन को कमेंट कर देते हैं क्योंकि वो तो एरर दिखा रहा है। अब रन करेंगे तो आप देखिए 500 यहाँ पर आ रहा है क्योंकि हमने ए की वैल्यू ऊपर भेजी नम में और नम को उसने प्रिंट कर रखा है। अब ये जो नम है ये भी Local है, ठीक है। अगर हम इस नम को कहीं और प्रिंट करना चाहें, मान लीजिए यहाँ पर एक्स की जगह नम को प्रिंट करना चाहें तो आप देखेंगे यहाँ पर भी एरर आ जाएगी, नम इज़ नॉट डिफाइंड. तो इससे दोनों बातें क्लियर हो गई कि फंक्शन के अंदर जो वेरिएबल बनेगा वो भी Local होगा और फंक्शन के डेफिनेशन में यानी फॉर्मल आर्गूमेंट्स में जिस वेरिएबल को देंगे वो वेरिएबल भी आपका क्या होगा, वो हमेशा Local स्कोप में ही क्या होगा, डिक्लेयर किया जाएगा। यानी Local स्कोप में वेरिएबल दो तरह से बन जाता है, एक तो फंक्शन के डेफिनेशन में कोई चीज़ दी जाए या फंक्शन के अंदर कोई वेरिएबल आपने क्रिएट किया, तो दोनों ही मेथड से क्या हो जाएगा, वो आपका Local स्कोप में चला जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं, दूसरा एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पर हम लोग बात करते हैं global keyword की। Python में ग्लोबल नाम का एक कीवर्ड होता है, उसको भी हम लोग यूज़ करते हैं ग्लोबल वेरिएबल्स के लिए, लेकिन उसकी नीड कब होती है, उसकी रिक्वायरमेंट कब होती है, उसको समझते हैं हम लोग। तो मैं यहाँ पर एक फंक्शन बना रहा हूँ, देखिए डेफ काउंटर, ऊपर एक वेरिएबल ले लेते हैं काउंट ग्लोबल में और उसको हंड्रेड पे सेट कर लेते हैं, कहीं भी सेट कर लीजिए, it is up to you. और काउंटर फंक्शन में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर काउंट की वैल्यू को प्रिंट कराएंगे। उसके पहले हम इसको थोड़ा सा चेंज करेंगे। यहाँ पर यहाँ से काउंटर को कॉल किया, पहले सिंपली प्रिंट करा के आपको दिखा रहे हैं। काउंटर फंक्शन बनाया और उसमें काउंट को प्रिंट करा लिया तो हंड्रेड आ रहा है। बहुत सिंपल सा फंक्शन है, हमने यहाँ पर डिफाइन कर रखा है डेफ काउंटर और उस काउंटर में हमने क्या कर रखा है, ग्लोबल काउंट को प्रिंट करा रखा है और नीचे से फंक्शन को कॉल किया और वो उसको प्रिंट कर दिया। अब इसमें हम काउंट को एक बढ़ाते हैं, यानी हंड्रेड जो भी प्रिंट करना हो उससे पहले उसको प्लस वन कर लो। और अब इसको रन करेंगे तो थोड़ा सा सरप्राइजिंग होगा यहाँ पर, क्योंकि अब यहाँ पर एरर आ जाएगी। एरर क्या आएगी, देखिए local variable count referenced before assignment. इस लाइन को अगर आप ध्यान से पढ़ें तो ये लाइन कहना चाह रहा है कि जो काउंट हो गया है अब वो Local हो गया है और आप उसको रेफर कर रहे हो बिना उसको असाइन किए हुए। यानी जो मैंने स्टेटमेंट लिखा है count plus equals to one, ये एक्चुअली क्या है, count equals to count plus one. इसका मतलब है कि आप काउंट की वैल्यू में प्रीवियस काउंट में वन आप ऐड कर रहे हो, लेकिन जैसे ही आप किसी फंक्शन में वेरिएबल के साथ आप असाइनमेंट ऑपरेटर लगाते हो तो वो असाइनमेंट ऑपरेटर क्या करता है, वो एक नया वेरिएबल क्रिएट करता है। यानी यहाँ पर काउंट एक नया Local काउंट क्रिएट करेगा, वो ग्लोबल वाले काउंट में वैल्यू को इंक्रीज नहीं करेगा। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना है कि फंक्शन के अंदर अगर हम कोई भी ऐसा वेरिएबल लेते हैं जिसका नाम ऑलरेडी डिफाइंड global variable से मैच करता है, तो फंक्शन क्या करेगा, उसकी Local कॉपी क्रिएट कर लेता है और अब वो Local कॉपी में प्लस वन कर रहा है, जबकि Local कॉपी अभी तो हमारे पास है ही नहीं, तो यानी काउंट में तो कुछ भी नहीं है, इसलिए वहाँ पर एरर दिखा रहा है कि local variable is reference before assignment. ठीक है, तो ये एरर इसीलिए आ रही है। अब अगर हम ये चाहते हैं कि नहीं भाई फंक्शन जो है वो किसी भी global variable की अपने अंदर Local कॉपी क्रिएट ना करे, वो हमेशा ग्लोबल वाले को ही यूज़ करे, तो ये इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं global keyword को हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, कैसे करेंगे अभी देखते हैं इसको हम लोग। तो जब भी आपको रेफरेंस करना हो तो आप सबसे पहले ऊपर आप असाइनमेंट करने से पहले आप उसके पहले आप लिख दीजिए वहाँ पर ग्लोबल, और ग्लोबल के आगे आप वहाँ पर डाल दीजिए काउंट। ठीक है, ग्लोबल काउंट, ये जो लाइन लिख दी, इस लाइन से फंक्शन को ये इंस्ट्रक्शन चली गई है कि अब नीचे काउंट में कोई भी असाइनमेंट होगा तो you you will not create a local copy of this count. इसके अंदर जब भी काउंट यूज़ होगा वो हमेशा ग्लोबल ही होगा। ठीक है, इस, इस केस में आपका Local काउंट क्रिएट नहीं होगा। अदरवाइज जब भी असाइनमेंट होगा हमेशा Local variable बन जाएगा और Local variable हमेशा ग्लोबल को हाइड कर देते हैं। और ग्लोबल काउंट जो कीवर्ड, global keyword है वो इंस्ट्रक्शन है कि अंदर कोई भी असाइनमेंट होगा हमें ग्लोबल वाले को ही यूज़ करना है। ठीक है, अब रन करते देखिए आंसर आ गया। इस बार वो एरर नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि global keyword से उसको इंस्ट्रक्शन थी कि अंदर जो भी हम काउंट में असाइनमेंट करेंगे वो ग्लोबल वाले को ही यूज़ करना है, आपको अपनी खुद की Local कॉपी क्रिएट नहीं करनी। बस ये छोटी सी बात याद रखना है कि global variable को अगर आपको फंक्शन में चेंज करना है तो आप ग्लोबल से पहले उसको डिफाइन करेंगे। जब यूज़ करना होगा तो आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, बट चेंजेस से पहले आपको ग्लोबल काउंट आपको हमेशा लगाना है। I hope कि इस दो जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया इससे आपको Local और ग्लोबल स्कोप दोनों समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में।